गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास सिक्स का करेंगे यूनिट टेस्ट का। यूनिट टेस्ट में हम लोग दो चैप्टर रखे हैं, chapter one let us explorer और ऑपरेटिंग सिस्टम। पहला चैप्टर हम कर दिए हैं, सारा हर चीज़ हम आपको बता दे रहे हैं, और सेकेंड चैप्टर आपको खुद से करना है, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर में देखिए यहाँ पे दिया हुआ है टिक द करेक्ट ऑप्शन। पहला का ए है, दूसरा का भी ए, तीसरा का डी, चौथा का ए, पांचवा का भी ए, ठीक है। उसके बाद पीछे दिया हुआ है सिक्स नंबर, सिक्स नंबर का सी होगा। उसके बाद यहाँ दिया है fill in the blanks of with the correct word. यहाँ पे हम नंबर वाइज लिख दिया है one two three auxiliary, four secondary memory and five programs लिख दिए हैं। उसके बाद दिया है classify the following and input output और स्टोरेज डिवाइस, ये आपको नहीं करना है। उसके बाद दिया है write the full form of the following abstraction, ये सिर्फ आपको फुल फॉर्म इसका लिखना है, कुछ नहीं लिखना है, सिर्फ फुल फॉर्म एक एक का सबका दिया हुआ है चैप्टर में, ये आप खुद से कर लीजिएगा। उसके बाद state where true and false, true में देखिए पहला आपका ट्रू है, दूसरा फॉल्स है, फिर ट्रू है, फिर फॉल्स है, फिर ट्रू है। उसके बाद आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन में एक्सप्लेन द टर्म कंप्यूटर, ये आपको अपने से करना है, एकदम आसान है ये। टर्म कंप्यूटर मेमोरी क्या होता है। उसके बाद सेकेंड नंबर दिया है which device is use to reading the barcode, page number six में आपका दिया हुआ है, पेज नंबर सिक्स निकालिए। एंड देन यहाँ पे देखिए यहाँ टिक लगा चुके हैं स्कैनर से, स्कैनर से लेके आपको लिखना है यहाँ तक रीडिंग हो गया। रीडिंग लिखने के बाद यहाँ सिर्फ बारकोड लिखिएगा, बारकोड लिख के फुल स्टॉप। इसके आगे वाला को हम कट कर चुके हैं, इसके बाद वाला भी। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में नीचे it's consist of a light sources, यहाँ से इट्स से लेकर आपको पूरा लिखना है नीचे सेंसर तक। ये आपका हो गया पहला, दूसरा का आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what is M I C R, ये आपको पेज नंबर सेवन में मिलेगा। पेज नंबर सेवन में देखिए यहाँ दिया है magnetic ink character reader M I C R, यहाँ पे हम टिक लगा दिए एक लाइन से आपका यहाँ तक क्रेडिट कार्ड, यहाँ लास्ट यहाँ पे क्रेडिट कार्ड दिख रहा है, यहाँ तक आपका होगा। ये हो गया आपका, ये पेज नंबर सेवन में दिया हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what is optical mark reader user, देखिए थर्ड नंबर फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, इसका भी आंसर पेज नंबर सिक्स और सेवन दोनों में दिया गया है। सिक्स में ऑप्टिकल मार्क, यहाँ पे देखिए optical mark reader O M R, यहाँ हम लगा चुके हैं। Optical mark reader is an input, input device used for the capturing human mark data and the documents. ये पूरा टेस्ट तक आपको लिखना है। उसके बाद उसका यूज़ लिखना है। यूज़ लिखने के लिए सिर्फ school of data collection agency, उसके बाद मेनी बिजनेस लिख के एक्सेट्रा ई टी सी लिख दीजिएगा, दैट्स इट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका explain the two type of memory. दो टाइप ऑफ का मेमोरी का सिर्फ नाम लिखना है, तो सिर्फ आप नाम ही लिखिएगा, पूरा नहीं लिखिएगा। उसका आपका पेज नंबर एट एंड नाइन में है। पेज नंबर एट में देखिए, यहाँ दिया हुआ है primary memory, then secondary memory, it is over. इसके बाद हम लोग को और कुछ नहीं करना है इसमें। सेवन नंबर क्वेश्चन आपको नहीं करना है। Six number write short note of the following, ये आप खुद से कर सकते हैं, इसमें बुक में दिया हुआ है। Hardware and software, data historicals, application of, इसमें से किसी एक का भी आप करेंगे, किसी एक का भी आप कर सकते हैं, ठीक है। ये आपका हो गया। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको सिर्फ हम ये बता सकते हैं, देखिए टिक द करेक्ट आंसर में पहला का बी है, दूसरा का ए, तीसरा का ए, चौथा का भी ए। उसके बाद ये जो आपका दिया हुआ है fill in the blanks, fill in the blanks में आपका पहला का हम लगा दिए है टिक, फर्स्ट, थर्ड, फोर और फिफ्थ लगाए हैं। First, third, four, fifth, second का नहीं लगाया है, सेकंड का बाकी जितना बचेगा सारा सेकंड में होगा। और इसमें एक छूट गया है इसलिए आगे में आपका एन ऑपरेटिंग लिखाएगा, यहाँ पे नहीं लिखा गया है इसलिए हम लिख चुके हैं एन ऑपरेटिंग। ये आपका हो गया। इसके बाद बाकी जो भी आपका पीछे का है पेज नंबर ट्वेंटी टू है चैप्टर टू का, वो सारा आपको खुद से करना है। That's it, thank you.